हेलो फ्रेंड मैं लिंगराज पटिल मेरा चैनल में आप सब का स्वागत करता हूँ आज मैं आप सब के लिए और एक नया रेसिपी लेकिया हूँ आज हम बनाएंगे सब का फैवरेट क्रिस्पी कॉर्न चाट तो फिर चलिए दोस्तों ये रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं ये देखिए दोस्तों है स्वीट कॉर्न आज इसी से हम रेसिपी बनाने वाले हैं मार्केट में जो मिलने वाला फ्रीजर के स्वीट कॉर्न होते हैं, उसमें उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है, चलिए मैं आपको एक कॉर्न को छील के दिखाता हूँ, ये देखिए, ये एकदम ताजी और एकदम फ्रेस है, और इसका हर एक दाना एकदम मोती जैसा है, हमने दोनों कॉर्न को छील लिया है, आप हम इसको दो दो टुकडा भी कर दिये हैं, आप हम कॉर्न को बॉल करने के लिए, एक कॉकर में थोड़ा सा पानी लिये हैं, उपर से हलका सा नमक डालेंगे, और सारे कॉर्न के पिसेस को इसमें डाल लेंगे, और इसको थोड़ी द अब हम सारे कॉर्ण के जो दाने हैं इसको एक एक करके एक प्लेट में निकाल लेंगे तो चले इसको निकाल लेते हैं और ये देखिए हमने सारे दाने को प्लेट में निकाल लिया है चले में आपको एक पीस चेक करा के दिखाता हूँ ये देखिए ये बहुत ही अच्छी तरह से बॉयल हुआ है अब यह हम लेंगे एक छोटा सा कटोरी उसमें सारा कॉर्ण को डाल देंगे और इसको डालने के बाद इसका उपर डालेंगे थोड़ा सा डेली उज नमक उपर से डालेंगे थोड़ा सा काला नमक इसके बाद डालेंगे थोड़ा सा गोलकी का पाउडर इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कस्मरी रेट चिली पाउडर थोड़ा सा अधरक ले सुनका पैस्ट और इन सारे चीज़ों को डालने के बाद इसको हम एक चमच के मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे जब यह अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा उसके बाद हम इसको ढख के 5-6 मिनिट के लिए छोड़ देंगे और 5-6 मिनिट होने के बाद अब हम इसका उपर डालेंगे 1.5 चमच मैदा मैदा को डालने के बाद इसका उपर से डालेंगे थोड़ा सा कॉर्ण फ्लू फाउडर यानि कि आरवट पाउडर हमने आरोट पाडर को दो चमच लिया है इन दोनों को डालने के बाद इसको हलके हलके हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे जब यह अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा इसके बाद मिसका उपर और थोड़ा सा कॉर्ण फूर डालेंगे यह देखिए अभी मिक्स हो गया है अब हम इसका उपर और थोड़ा सा कॉर्ण फूर डाल देते हैं और इसको फिर एक बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं यह देखिए हम इसको इसी श्टेस तक ही मिक्स करना है यह देखिए हमने तेल को पहले गरम कर लिया था अब हम थोड़ा थोड़ा लेके इसमें डालते जाएंगे और इसको अच्छी तरह से फ्राय कर लेंगे अब जब भी इसको तेल में डालते हैं 2-3 मिन बाद जब भी अच्छी तरह से फ्राय हो जाता है उसके बाद इसको हाथ लगाएं और इसको फ्राय करते टाइम ग्यास एकदम हाय होना चाहिए यह 5-6 मिनिट के बाद अच्छी तरह से फ्राय हो जाता है यह देखिए यह अब अच्छी तरह से फ्राय हो गया है अब हम इसको चान के एक प्लेट में निकाल लेंगे यह देखिए हमरा 1st wedge burn के रेडियो हो गया है अब हम बाकी बचा को भी तेल में से चान के निकाल लेंगे अब हम सेम प्रोसीजर में हमारा दूसरा wedge को भी फ्राय कर लेंगे दोस्तो आज मैं जिस तरीके से रेसिप्य को आपको बना के दिखा रहा हूँ मेरे बताय हो तरीके से आप इसको एक बार घर में बना के जरूर ट्रै कीजिएगा आपको यह बहुत पसंद आएगा और यह देखिए दोस्तो हमारा सेकंड बेज भी अच्छी तरह से फ्राय हो गया है अब हम इसको भी चान के निकाल लेंगे यह देखिए इसको भी हमने प्लेट में निकाल लिया है इसी तरह हमें थोड़ा-thोड़ा करके सारे कॉर्ण को फ्राय कर लेना है और यह हमने सारे को फ्राय कर लिया है अब हम उसी कड़ाई का तिल में थोड़ा सा बिना चिला हुआ लेसुन का कलिया को फ्राय कर लेंगे उपर से दो मिर्ची भी फ्राय कर लेंगे लेसुन और मिर्ची को फ्राय करके इसको कॉर्ण में मिक्स करके इसको बना के खाने से यह बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, यह देखिए, अब यह अच्छी तरह से फ्राय हो गया है, अब हम इसको निकाल के कौर्ण के उपर डाल देंगे, अब कौर्ण में डानने के लिए हमने लिया है, दो प्याच इसको छोटा-छोटा करके काट लिया है, साथ में लिया है, थोड़ा सा अधरक, इसको भी काट लिया है, साथ में लिया एक निम्बू का टुकड़ा, थोड़ा सा धनिया पत्ता, और छोटा सा सिमला मिर्ची इसको भी काट लिया है, यह देखिए, अब हम लेंगे कड़ाई, अब कड़ाई में प्याच को डाल देंगे और उपर से डालेंगे सिमला मिर्ची तो चले सिमला मिर्ची को भी डाल देते हैं इसके बाद हम इसका उपर अधरक को भी डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह से फ्राय कर लेते हैं दोस्तो हमें इसको बिना तेल के फ्राय करना है क्योंकि हमें प्याज और सिमला का बस मौस्चर को ही खतम करना है क्योंकि अगर फ्राय करते टाइम एक कड़ाई में चिपकता है तो अब हल्का सा तेल डाल सकते हैं यह देखिए अभी अच्छी तरह से फ्राय हो गिया है सारा मौस्चर भी खतम हो गिया है अब हम इसका उपर सारा फ्राय के अकॉर्न को डाल देंगे और उपर से डालेंगे थोड़ासा गोलकी का पाउडर इसके बाद डालेंगे थोड़ासा काला नमक उपर से डालेंगे एक चमच चाट मसाला पाउडर और इन सारे चीजों को डालने के बाद इन सब को अच्छी त तरह से fry हो गया है अब हम इसका उपर थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देते हैं और उपर से डालेंगे एक आधा नीमू का टुकड़ा ये देखिए हम सारा रस को इसमें निचोड देंगे इसको निचोडने के बाद इसको फिर एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ये देखिए दोस्तो हमारा फ्राय कॉर्ण चाट बन के रेडियो हो गया है चले अब हम इसको गर्मा गरम प्लेट में सौर्प करते हैं दोस्तो ये कॉर्ण चाट सब का फेरवेट होता है और ये बहुत हेल्दी भी होता है इसलिए आप इसको अपना डेली रूटिन में जरूर सामिल करिएगा दोस्तो आज का ये मेरा कॉर्ण चाट कर रेशीपी आपको कैसा लगा मुझे कॉमन करके जरूर बताईएगा और जिसने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब भी कर दीजेगा और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजेगा ताकि मेरा आने वाल हर नया वीडियो का नोटिपिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए और आप मेरा वीडियो को वाच कर सके तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्स वीडियो में और एक नया रेसिपि के साथ ठैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो फ्रेंड्स